प्यार का एक अजब गजब मामला आज हम आपको बताने जा रहे हैं प्यार में जान देने और जान लेने के कई किसे आपने यकीनन सुने ही होगे पर नागपुश हैर से एक अनोखा मामला सामने आ रहा है जहां अपनी प्रेमी का के पहले प्रेमी के जीजा द्वारा किये गए घोर अपमान का बदला प्रेमी ने दो सालों के बाद कुछ इस तरह लिया जिसमें जीजा सहीद उसके परिवार पर घातक हमरे कर उसे जान से मालने की कोशिश की गई इस रिपोर्ट में जानिये क्या है यह अनुका मामला जानकारी के मुताबिक कलमना के गौरी नगर निवासी पेड़ित जलील बेग के साले मुहमद अनवर का करीबन दो साल पहले एक यूफती के साथ प्रेम संबंद था पर उनका यही प्रेम संबंद तूटने के दो महिने बाद अनवर के जीजा को यूफती का दूसरा प्रेम संबंद आरूपी इमरान शेक उरुफसोनो नामक यूवक से होने की जानकारी मिली थी जिसके बाद जीजा जलील बेग ने करीबन डेर साल पहले अपने साले के प्रेमी का रह चुकी यूफती को उसके वरतमार प्रेमी इमरान औरुफसोनो के साथ अपने घर पर बुलाया गर पर दोनों प्रेमियों को बुलाने के बाद जलील बेग ने यूफती सहीत इमरान का घोर अपमान करते हुए अपशब्दों के साथ दोनों का अपमान किया इस अपमान को आरोपी इमरान ने उस वक्त तो सहन कर लिया लेकिन गुस्से की आग को अपने अंदर पजपने दिया जिसकी भडास आरोपी ने करिबन डेर साल बाद भयंकर तरीके से निकाली इसराइल बेग वही सबीस वर्ष कडमन हादित गवरिनगर मादे रहातात आनी ते अलकावसर होटल पारडिये ते सेपचा काम गरतात आनी त्यांचा जो साड़ा हे मुहमद अन्वर वही सबीस वर्ष दोन वर्ष पुर्वी यक्या मुली सोबत याजे प्रेम समन्द होते आनी त्याज मुली चे नंतर जो या गुन्यातिल आरोपिया हे मुहमद अमरान सेक उर्ष पसोनू याजे सोबत प्रेम समन्द जुडले आनी या प्रेम समन्द मदे जो जकमियां आपला जलील इसराइल बेग यानी त्यांना आपले घरी बोलाउन जे मुल्गिया हे आनी जो आरोपिया हे मुहमद अमरान सेक उर्ष पसोनू या अपमानी जला उता त्या विड़ेस आनी त्या मुडे जो जकमियां त्याजर जाज़ा गुस्सा होता फिरिया दीवर आनी दिनां 13-23 चे रात्रों सववा पंद अक्रा जलील इसराइल जलील इसराइल बेग यानी पोस्टे पारडी हनुमान मंदिर चावकातुन जे अलकाउसर होटला है ती तुन काम करून जात अस्तरना घरी सिव मंदिर गंगाबाग पारडी है ते आरोपी चाग आरोपी ने आनी त्याजा दूसरा भाववाए मोहमाद आयाज वल्दे इसाक से वही तीस वर छे आनी एक वीदी संगर छे बालक त्याजी एक्टिवा थामबावली आनी त्याला मारान केले त्या मोडे तो पड़ुन गेला थोड़ा दूर आनी मोबाइल वरुन त्याजा मोठा मुल्गा है शाहिद यानना तातकाण मदेती साथी बोलावला त्या मुडे जो जलील इस्राइल बेग आहे यांचा मोठा मुलगा शाहिद त्याजी पत्नी सव शबाना बेग, लाहन मुलगा जिशान बेग आनी सेजारी साबीर सेख जलील इस्राइल बेग यांचे पोटावर वार केलेला है आनी ये कपडावर आनी तसेच त्यांचा लहान मुलगा है जिशान जलील बेग वह पंद्रावर शे याजा डावे हाताचे दंडावर सीरियस वार केला हे दोनी घटना जालेयान अंतर पोलीश येन कडमना येते गेले होते रिपोट देने गरता त्यांना जे नाइट आपी सराएथ ये पियेत आमबे येनी मेवला रवाना केले आनी आमचे नाइट आपी सराएथ ये पियेत पियेत अहीरे येन्ना माहिती देली पियेस अहीरे येनी मला पन माहिती देली आमी मेवला गेलो आनि त्यांची ट्रीटमेंट बगेरे सुरू करून मोहमद इम जे है जलील इस्राइल बेग यांचा सविस्तर आमी रिपोड घेतला आनि कलम 37, 324, 323, 537, 34 प्रमानी गुना दाखल के लेला है आनि या जगड़ा मदे शबाना जलील छेखा है इला सुदा हाता बुक्यानी आरोपी तानी मारान के ले आनि तीजे कपड़े भड़ले आनि विने बंग खेला त्या मोडे 34 पन लावने आता लेला है आनि या तीने आरोपी ना आमी ताब्यात घेतला है या दोन आरोपी है ईमरान मोहमाद इमरान सेक उर्पसोन नू आनि त्याजा मोटब हो मोहमाद अयाज वल्दा इशाक सेक याना दोगाना आमी अटक के लेला है आनि जो विधी संगर्शे बालका है त्याला बालने आले है समोरा मी हजर करना रहोत आनि सदर गुन्याचा तपास PSI रंदीवे करीता है आनि सद्या सदर गुन्याचा तपास सुरू है आमसे मुहमद इमरान सेख उरुप सोनू याचे और 2013 मदे सेजारे सोबत भांडन चाले औरूं तीज़े चोवीस कड़ मनाये ते दाखलाई रेकाड वर आनि है दोनी भाव टाटायस गाड़ी चालाव तत असाद्यान सद्यास है जानकरी के अनुसा सुवार 13 मार्च को पीडित जीजा जलील बेग जोकी अलकौसर होटल में शेफ का काम करते है वो करीबन रात 11 बच कर 15 मिनट पर अपना काम खत्म कर पार्टी से अपने घर अपनी एक्टिवा से लोट रहे थे की रास्ते में आरोपी इम्रान ने जलील को रोका और उस वक्त आरोपी के साथ उसका भाई मुहमद आयाज और एक विधी संगर्श बालग भी मौडू था इन तीनों आरोपियों ने जलील के साथ मार पिट करना शुरू की जैसे तैसे पिडित ने इसकी सूचना अपने बेटे को फोन के जरीय दी जिसके बाद पिडित के परिवार से पिडित का बड़ा बेटा शाहिद पत्नी शबाना चोटा बेटा जिशान और एक पडोसी इनी हालत में पास के कलमना पुलिस स्टेशन पहुचे जहां इनकी हालत देखकर सहायक पुलिस निर्खशक तामदे ने सभी को मियो उस्पतार में भरती कराया जिसके बाद ये मामला उजागर हुआ फिलहाल सभी आरोपियों को हिरासत में ले लिया गया है और आगे की इजाज जारी है NBCN News के लिए अकलिज भादवच के साथ अक्सा अंसारी की रिपोर्ट